हलो एबरिवन welcome to modulation institute और जो भी एस्टुटेंट दल्ली पोल टेखनीक का इस बार फर्स्ट राउंड का कांसेलिंग में जिनका नंबर नहीं आया था तो उनका second round के कांसेलिंग में बहुत सारे श्टुएंट का नंबर आया है तो जो भी एस्टुएंट तो मैं आपको इस वीडियो में हर एक चीज डिसकस करूंगा कैसे क्या करना है क्या गलती नहीं करना है घबराना नहीं है अभी जब तक आपका कांशलिंग नहीं होता है तब सभी स्ट्विएंट का बीपी बरा क्या तो मैं अब करके स्क्रीण पर आपको दीख रहा होगा इसे स्क्रीन पर अगर आप देखोगे तो क्या options आ रहा है options आप देखोगे तो अभी जो आज ही चुकी option स्टार्ट हुआ है second round के counseling का तो जिसे options आ रहा है my applications का मैं किसी एक student का portal खोल रखा हूं जिसमाँ my applications है preview form है choice submissions है और एंकार्ड है तो सबसे पहले हमें क्या करना होता है सबसे पहले जो first round के counseling में था कि पहले choice submission था उसके बाद एक दिन के बाद यह options आया था TFW एर NCC TFW क्या है मैंने अल्रेडी एक video डाला था आप उसका detail में देख लोगे TFW है tuition fee waiver tuition fee waiver काने का मतलब यह होता है कि जिस जो भी students जिसका economically background low है जो economically weaker section से है जिनका family income काफी कम है तो उनको यह income certificate upload करना है ठीक है न तो उनका यह लिखना है कि क्या आप TFW से belong करते हो अगर करते हो तो ठीक है नहीं करते हो तो कोई बात नहीं करते हैं तो yes करके लिखना है फिर बाद में आप से income certificate मांगा जाएगा जिसका income certificate एट लाग पर येर से कम होगा कोई TFW के अंडर conditions में आएंगे और यह भी नहीं है कि जो भी आठ लाग से कम income होगा सब TFW के अंदर आ जाएंगे कुछ limited seats होते हैं जिसको TFW के अंदर रखा जाएगा तो जो students को लगता है कि अगर आपके पास income valid income certificate है और वह आठ लाग से नीचे का है आपके नाम से नहीं होगा आपके फादर के नाम से होगा तो आप उसको apply कर सकते हैं अगर नहीं भी है तो कोई बात नहीं है नो करके आगे बढ़ सकते हैं क्योंकि आगे आपको scholarship मिलेगा ट्यूशन फीस कोई ज्यादा है नहीं 17500 रुपे है अगर ये भी अगर ठीक है अगर आपको ये भी माप कराना है तो दिल्ली गवर्मेंट का scholarship program होता है जो कि आप उसके तहत भी आप अपना फीस का scholarship के माध्यम से आप ले सकते हैं तो इसमें आपको जब options अभी चुकि यह जो options आरहा है जब भी हम choice submissions पर क्लिक कर रहे है तो और दूसरा जो problem आ रहा है हरे के student को कि यह फील कहां करना है यह options ही नहीं आ रहा है तो अभी कुछ दिर में automatic options खुल जाएगा कि कहां पर फील करना है जैसी आप इस पर क्लिक करोगे चार लेवल होता है तो जो भी आप लेवल का exam में त्यारी किये होगे यह तो उसमें आपको कुछ उसका भी कुछ benefit मिलता है तो आप उसका फॉर्म जो भी certificate होगा आप apply करोगे अगर अभी ऐसा कुछ भी कोर्स अकरना आप नहीं किया है तो आप no करके और कर सिममिट एकार दोगा और अटमेटिक आपका फॉर्वर्ण हो जाएगा यह च्वार संके स्बखकों से और कॉलेज में आपको ईड्मिसन चाहिए ठीक है न मानलोग की किसी स्टुडेट को मेगेनिकल लेना है जब आपको लेना है तो शर्च है कि नहीं जो भी आपके आप के मुझे झाना है तो आप उसमें कौन कौन सा बॉलेबल है जब नहीं चैरे सब कर iterative को पहला पर क्या सलेक करना है कॉलेज सेलेक्ट करोगे उसमें ब्रांच सेलेक्ट करोगे फिर उसी कॉलेज में अगर आपको दूसरा बढ़ाच चाहिए तो आप उसी कॉलेज में दूसरा बढ़ाच आप वहाँ पर 999 ऑप्शन से सलेक्ट करने का आप करही ने पावगे इतना जादा है तो maximum student जो लाफ फ कर सकते हैं कि आपका कहां मिल सकता है कंप्यूटर साइंस वाले students का चांस बहुत कम है जिसका ज्यादा रेंख होगा और किसी के डिगरी से बिलॉग नहीं करते होंगे तो उनका कम चांस है मिलने का फिर भी आप फॉस्ट जो आप option सेलेक्ट करोगे अगर आपको कोई भी ब पता है नहीं आपको पता है किसी को ने पता है कि अंदर कितना सीट बचा हुआ है तो इसलिए जो भी ब्रांच चाहिए आप first options में वही सीड़ा लोगे जो ब्रांच आपको चाहिए जिस चाहिए जो भी आसफास में थोरा सा बहुत सारे स्टमेंट डिस्टेंस और को लेकी मतलब ऐसा कुछ परले नजदीक के चकर में जिसका आगे बेनी पिने हो इस सारे बातों को ध्यान डखना है तुरा इसा नहीं कि बहुत सारे स्टमेंट में मेरे घर से दूर है और नजदीक के चकर में दूर में अच्छा कॉलेज मिल रहा था उसको छोड़ दी है तो इस ब आप से होता है तो आपको इस बात का ध्यान डखना है घवरान नहीं यह जो अभी आपको स्क्रीन पर दीख रहा है कि प्लीज फील्टी एफ डवलू एंड एंसी सी तो यह उप्संस आ जाएगा फिर आप च्लिक कर वे च्लिक कर वे जाके और आपको क्या करना है जो भी कॉ सब्सक्राइब कर ले तो जैसे ही आपको यहां पर देखो आप चार ही ऑप्शन दीख रहा है जब आप च्वाइस सब्सक्राइब कर लोगे तो आपको उसके बाद क्या उप्संस आएगा फील प्रेमेंट करना उसके पहले आपको कॉलेज एलेटमेंट का आएगा मैं सब्सक्राइब कर लैकल सब्सक्राइब कर लेना उसके लाबाब दूसरा है उसके बाद आपको 27 तारीको 27 जुलाई को आपको पता चल जाएगा कि सेकेंड राउंड में आपको कॉलेज एलोट हुआ है कि नहीं सेकेंड राउंड में आपको कॉलेज एलोट हुआ या नहीं आपके rank के basis पे वो आपको यहाँ पर पता चल जाएगा कौन सा college मिल रहा है वो भी आपको यहाँ पर पता चल जाएगा ठीक है न सेगेंड आप 27 तारीक को आपको उसी दिन पता चल जाएगा कि कौन सा college आपको एलोट हुआ है उसके बाद क्या करना है 27 से ही आपका online fees payment का options हो के counseling में जाना है मांदब कई वार ऐसा होता है कि second round में student ने जो select किया और उसमें वो college उनको नहीं मिला जो college उनको चाहिए था उनका मन यह है कि हम third round में चले जाएंगे लेकिन हम उसी college मिलेंगे ठीक करेंगे तो उस case में आपको fees payment second round में करना है पीस आपका वह वापस हो जा of document में आपको किसी भी document को submit करने की अभी जरूरत नहीं होती है जो document आप admissions के time पर जो form filling के time पर जो भी documents आपने upload किया था वही document का verification होता है उसमें दो document verify हो रहा है और कोई भी document के वहां पर requirement नहीं है first document कि जो भी 10th का आपने mark sheet upload किया था ठीक है न वहीं mark sheet को आपको verify होगा उसमें आपका father's name लिखा होना चाहिए date of birth लिखा होना चाहिए या दूसरा कि अगर वह visibility नहीं है clear visible कई वारता कि student का camera ही अच्छा नहीं हो अब इतना 10th का mark sheet फिर से upload करने के लिए बोला गया है या अगर कई बार होता है कि dg locker वाले जो result upload हुआ है तो dg locker वाले result में उसाइद उनमे student के father's का name नहीं है date of birth नहीं है तो उस case में आपको वहां पर document में आपको फिर से upload करने का वहां पर options आता है तो उस case में आप upload करोगे दूसरा जो options जो problem create होता है कि अगर आपके जो cast certificate है अगर आपका cast certificate अगर में उसमें कोई problem होगा तो वो आपको फिर से upload करने के लिए options दिया जाएगा और आप अपने cast को अभी कोई भी conditions में change नहीं कर सकते हो जिस cast के basis पे आपका result declare हो गया है अब अभी कोई भी change नहीं होगा सीधे आपका seat cancel होगा तो cast में कोई भी changes नहीं कर सकते हैं जो cast आपने भरा था उस cast का अगर document मांगा जाता है तो आपको वो document submit करना है ठीके ना उसके अलावा CLC, SLC कोई भी document migration अभी कुछ भी submit करने की ज़र्द नहीं है यह सारे document आपको जब college open होगा तो आपको वहाँ पे जाके physical document सारा verification होगा जिसमें CLC हो, migration हो, 10th का marksit हो और सब कुछ वहाँ पे college में जमा करना पड़ता है जो की 3-4 माहिने के लिए वो university जाता है जो भी college के university हो वहाँ से proper verification होता है तो यह सारा process है तो आपका जो है क्या करना है जो आपको करना कुछ नहीं है जैसे ही आपका result आएगा आप क्या करोगे, payment करोगे, payment करोगे, payment करने के वाद आपका document automatic verification होगा और document verification में time लगता है, 2-3 दिन लगता है इसलिए यहाँ पे time भी है कि 27 से लेके और आपका 30 तक online payment करना है और 28 से verification शुरू हो जाएगा जो भी student 27 को payment करेंगे उनका 28 से verification शुरू हो जाएगा और वो कब 28 से लेके 31 तक आपका document verification होगा, 31 July तक, तो document verification चुकि 1-2-1 check होता है, एक एकर की check होता है तो इसलिए उसमें time लगता है तो उसमें घबराना नहीं है, सब का check होता है, first round वाले भी सब का check हुआ, भले late हुआ, कई बार होगा कि time के बाद भी check होते रह गया, उसमें अगरा कु DSU से call भी आ सकता है, तो इसलिए जो भी number आपने register, number और mail ID दियो हो, उसको pass में ही रखना, ठीक है न, कोशिस करना है कि उसके phone को respond करने का, और दरवाज मिस होगा, तो फिर आपके लिए problem होगा, कोई भी problem उसके अलावा भी अगर आप to create होता है, तो DSU का campus है, head office है, नेक्स्ट है, जब आपका document verification हो जाएगा, और डगुमेंट verified करके, और document verified आजाएगा, देखो मैं दिखा देता हूँ, आपको क्या options आता है, document verified में, यह आपको अपर दिखेगा, तो इसे मैंने, बहुस कुछ students का मैंने first round वाले का रख रख रखा है, ताकि आप लोगो को clear ह हो जाए जैसी यह आपको दीख रहा होगा स्क्रीन पर देखो यहां पर क्या लिखा हो इस तरह से फॉर्म खुलेगा जैसे अभी आपको चारी अप्शन यहां प्रीवी पर रेंक कार्ड है एलॉट्मेंट लेटर अभी आप लोग को नहीं दीख रहा है एड्मिशन होगे मैं जूम कर देता हूं क्या लिखा हो अप्लीकेशन स्सक्रीश में अंप्रिफिकेश्व का मद्लब क्ैलिख सेम् और घाने का मतलब है कि यह जो अपलोड कि उसी को कर सकते हो ऐसा कोई दिक्कत नहीं है बस उसमें और चाहिए क्लियर होना चाहिए लेटर में यहां पर लिखा हुआ है कि डिप्लोमा इन इलेक्ट्रोनिक्स एंजिने डिस्व पूसा वन केंपस वन इनको मिल चुका है जो भी स्टुडेंट्स है पूसा केंपस मिल गया है और पेमेंट स्टेटस पेड है और फर्स रांड में मिल गया है ठीक है तो यह उसके अलावा आप यहां पर पेमेंट सक्सेस्पूल का अप्शन साहिए जो पेमेंट है वह आपको 7,875 रुपीज का पेमेंट करना है और यह है एकसी ऑप्शन है इसमें देखो कितने सारे ऑप्शन आ रहे है माई अप्लिकेशन है प्रिव्यू फॉर्म है रेंग कार्ड है अल पेमेंट कर लेते हो उसके बाद आपका ड़कुमेंट फेरीफिकेशन होगा अपको इस देखोन के बाद अप ऐसे सीट कर लेना है जैसे सीट के स्टुदेंट हो गया है अब आप उस कोलेज के सटूदेंट हो कि न तो यह सारे प्रोसेस है जो आपको देखना है और घबराना नहीं है वट बाइवन प्रोसेस है बिल्कुल नहीं घबराना है ओके तो यह सारे स्टेफ जो मैंने आपको और भी कुछ जो ऑप्षन से धेहां पर फ्रीज होने के बाद क्या रहा है कि लिखा हुआ है पारमेंट टाइप एंड स्टेटर सीट फ्रोजेन फ्रीजिक करने का मातलब कि सीट फ्रीज होच चुका है ठीक है तो किलियर हो गया होगा सबका डाउट आपको किसी को होल्ट नहीं करना है जो भी स्टुडेंट्स को सीट चाहिए जिसे ही आपको वहां पर सीट मिलता है अगर सेकेंड डाउंसलिंग में आप लोग प्रमेंट करो प्रमेंट रिफंडेवल है क्लियरली लिखा इसके अलावा भी दूसरी बाद जो फर्स राउंड के स्टुडेंट कई बार गलतिक है सीट फ्रीज होने के बाद आप नेक्स राउंड के कांसलिंग में कोई भी ऐसा स्टेप नहीं लोगे सीट फ्रीज होने के बाद आप उसे छोड़ दोगे आचा दूसरी बाद कि जो करमालो की college मिला है लेकिन उसको third round में जाना है तो आप seat freeze नहीं करोगे बस आप payment करके जो भी college मिला है उसको आप छोड़ दोगे उसके freeze नहीं करना है आप skip कर दोगे document verification करवा के automatic आप third round में परमोट हो जाओगे और third round में आपको फिर क्या होगा कि फिर से आपको college सेलेक्ट करना पड़ेगा और फिर आपको वहाँ पर seat मिलेगा तो इस बात को आपको बूरे ध्यान से देखना है ठीक है तो I think clear हो गया होगा हर एक student का डाउट बहुत सारे student के डाउट है मैं live इसलिए लेकर आया कि आप लोग ऐसे भी comment करते हो मैं पर ही ने पाता हूँ इसी चैनल के माध्यम से टेलीगराम जो डिस्क्रिप्शंस में लिंक है टेलीगराम पे जुर जाना जो भी options है जुरने का जुर जाना मैं update नीचे description बहुत सारे options है वाटसब है, टेलीग्राम है, इंस्टाग्राम है, जो भी प्लेटफर्म पे आप अब अब लेबल हो, उस पे आप जूर जाना, आपको उसके माध्यम से हम आपडेट कर देंगे, ओके, फोन डिस्पॉंड में नहीं कर पा रहा हूं, बहुत सारे कॉल्स आ रहे हैं, इसलिए पोसेबल नहीं है, कितने कॉल्स को रिस्पॉंड करना, तुम्हें के एक कॉमन पिलेटफर्म के माध्यम से आप लोग को इन्फॉंड करूंगा, आप लोग घवराना नहीं है, लोग ने काफी अच्छा रिजल्ट भी दिया है, तो थैंक्यू के मोडलेशन के आप लोग बाट रहे हैं, और अभी हम हमारा जर्नी आपके साथ बहुत लंबा चलेगा, हम आपके लिए बहुत कुछ प्लान कर रखें, तो हम वो सब कुछ लेके आएंगे, तो अभी के लि मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में जैसे ही कोई भी अपडेट आता है, हम जल्दी ही आपको इसी चैनल पर अपडेट करेंगे, ओके थैंक्यू